पिकाव पहुत सदियों पहले उद्दर हिमाले पर एक छोटा सा गाओ था वो उस गरी काओ में एक अड़ी परिवार का लड़का था परासर अपने पिता के साथ रहता था वो गामायू में ही अच्छे अच्छे मिट्टी के बर्तन और मुद्दिया बनाता था लेकिन तो जीवन भार मिट्टी के बर्तन बनाएगा एसाब को छोड़के पढ़ाई में मन्दे बेटा सोन जल्दी से तयार हो जाओ कल सुभा ही हम लोग रावाना होंगे कहा जाएंगे पिताजी पास के गाव सेरपूर में रिशी पूनी के अस्रम में वहां जाके तुम अस्त्र और सास्त्र दोनों का ज्यान प्राफ्त करना प्रणाम गुर्देप कौन हो बच्चा तुम मैं केशब हूँ मैं एक कुम्हार हूँ सिउपूर से आया हूँ ए मेरा एकलावता बेटा है इसे अपने चरणों में रख लिजी गुर्देप मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरा बेटा मेरे जैसा कुम्हार बन कर रहे ग्यान प्राफ्त करके एक अच्छा इंसन बने ठीक है ठीक है तुम निश्चिन्थ होकर हड़ जाओ किशब वो मेरे पास रहेगा उसके बाद रिशी मुनी के अश्रम में पराशर ग्यान प्राप्त करने लगे अश्रम के सभी बलकों में से पराशर सबसे ज्यादा ग्यान में अबल था तुम्हें गुरुदे बुलाये हैं ठीक है तुम लोग जाओ हम लोग आते हैं यह है चंद्रपुर के महाराज चंद्रसेन यह बड़े संकट में परकर आये है क्या हुआ है कुछ दिनों से चंद्रपुर पर एक समझ सा अनपरी है राजमहल से नगरों से दिन पर दिन लोग गाइब हो जा रहे है क्या हो रहा है लोग कहा गाइब हो जा रहे है पता नहीं तुम लोग बुद्धि मान हो, बीर हो, इसलिए मैं चाहता होगी, तुम दुनों ही इस समुस्या का समधान करो, क्या करना होगा बताइए? ये लोग समधत, इस चकर को अपने पास रखो, मुसीबत में काम आएगा, और ये लोग परासायर ये अपने पास रखो, अगर जो रुरत पढ़े तो इसे इस्तिमाल करना, धन्ये बाद गुरुदेब अब तुम लोग पेश्रिम के जंगलों की तराफ निकल पड़ो, वहाँ जाके विरीगु से मिलना विरीगु कौन है? वो सरब ग्यनी है वो सरब ग्यनी है, वो सब कुछ जानते है क्या गट्ना है? वो तुम दुनों को बता सकते है प्रणाम रिसिवर किसलिए तुम दुनों यहां आयो हो रिसिवर चंद्रपुर के प्रजाये बहुती मुसिबत में पड़े है बहां के लोग जब तब लुप्त हो जा रहे है यहां से पस्सिम दिसा के ओर बीस घुज दूर एक दानब नगरी है यह उन लोगों का ही काम है चंद्रनगर के लोगों को अगवा करके ले जा रहे हैं और उनको अपना आहार बना रहे हैं इस समस्य का समाधान करने के लिए तुम दोनों को वहां जाना होगा जाओ तुम दोनों चाओ उसके बाद परसर और उसके दोस्त दोनों निकल पड़े दानब नगरी के ओर रिसी मुनी के बातों के अनुसार हाँ कितना बड़ा महल लेकिन ये खाली-खाली क्यों है पुरा खाली है बचाओ, बचाओ, बचाओ मुझे, मेरी रक्षा करो, बचाओ अरे, वो देखो, वो देखो, पिंजडरे में कोई है बचाओ मुझे, बचाओ हाँ, हाँ, रुके, रुके, रुके लेजे, लेजे, बहाँ निकल जाईए धन्यवाद कौन है अब? मैं चंद्रकांता, स्वर्ग की अफसरा दानब मुझे छोटी सी गुडिया बना के पिंजडरे में बंद करके रखा था लेकिन तुम लोग यहाँ पे क्यों आये हो? हम लोग उसे मारने आये हैं उस दानब को मारना इतना असान नहीं इस महल के नीचे एक कालीमा का मंदिर है उस कालीमा के हाथ में एक सुर्ण दंड है उसी दंड में उस दानब का प्राण है उस दंड को तोड़ दोगे तो दानब मर जाएगा पुझे खतब होने के बाद मैं अमार हो जाओंगा एस अपना तेरा कभी पुरा नहीं हो गर सेटान तुम लोग कौन हो हो यहापे क्यों हो तुम लोगों का इतना बरा हिम्मेद इहे लोगों दोस्त वो वो देंट तोर दो एले सैतान इहापे लेकिन महाराज दानब को मारने के लिए इन दोनों को वीर नहीं का जा सकता है महाराज पेताल दानब एक माया भी था इसलिए उसे मानने के लिए दोनों ने माया भी सकती का परियोग किये इसलिए दोनों को वीर कहा जा सकता है समझे पेताल इसलिए अब मैं चला अब मैं चला अब मैं चला अब मैं चला महाराज हाँ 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 हाँ